हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको पता है कि हमारे देश की एंटायर BANKING सिस्टम को कंट्रोल करने वाला कौन सा इंस्टीट्यूशन है और उसके क्या-क्या फंक्शंस हैं? अगर आपको इस टॉपिक के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आपको ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना चाहिए, क्योंकि आज हम लोग जिस बैंक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है CENTRAL BANK। तो CENTRAL BANK क्या होता है और इसके क्या-क्या फंक्शंस हैं, आज हम लोग इस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मीनिंग ऑफ CENTRAL BANK क्या होती है। An apex body that controls, operates, regulates and directs the entire banking and monetary structure of the country is called CENTRAL BANK. तो ये एक ऐसी अपेक्स या सुप्रीम बॉडी होती है जो कंट्री में एक ही होती है और इसका मेन काम है पूरे के पूरे BANKING सिस्टम को कंट्रोल करना, ऑपरेट करना, उनके लिए रेगुलेशन बनाना, उनको डायरेक्शन प्रोवाइड करना और साथ-साथ में जितना भी मॉनेटरी स्ट्रक्चर है उसको प्रॉपरली फ्रेम आउट करना। तो CENTRAL BANK एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है जो पूरे कंट्री में एक ही होता है। हर कंट्री के अपने अपने CENTRAL BANKS होते हैं और वो अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं। हमारे देश का जो CENTRAL BANK है उसका नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो आरबीआई एक स्टेटरी बॉडी है, इसके बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं जो इसको परफॉर्म करने होते हैं। चलिए अब देखते हैं कि आरबीआई के द्वारा क्या-क्या इंपॉर्टेंट फंक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं। तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट जो फंक्शन है आरबीआई का वो है करेंसी अथॉरिटी या bank of issue. CENTRAL BANK is the sole authority to issue currency in the country. CENTRAL BANK is obliged to back the currency with assets of equal value, usually gold coins, gold bullions, foreign securities. तो CENTRAL BANK एक ऐसी सिंगल अथॉरिटी है जिसको हमारे देश में करेंसी इशू करने की पावर दी गई है। CENTRAL BANK जितनी भी करेंसीज प्रिंट करता है उसके बराबर की वैल्यू की गोल्ड कॉइन्स या गोल्ड बुलियंस या फॉरेन सिक्योरिटीज को बैकअप में रखता है, तभी जाकर वो मार्केट में करेंसीज को सप्लाई करता है। सोल अथॉरिटी होने के कारण से आरबीआई को काफ़ी सारे एडवांटेजेस इसके मिलते हैं। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला, यूनिफॉर्मिटी in नोट सर्कुलेशन। हम लोग ये जानते हैं कि हमारे देश में करेंसी प्रिंट करने वाला और सर्कुलेट करने वाला एकमात्र इंस्टीट्यूशन आरबीआई है। तो उनके द्वारा जो भी करेंसी सर्कुलेट की जाएगी उसमें यूनिफॉर्मिटी रहेगी, उसमें quality of paper, ink used and the supply will be uniform. अगर अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस नोट सर्कुलेट करेंगे तो निश्चित ही उसमें सबसे बड़ी जो कमी होगी वो है यूनिफॉर्मिटी। पर क्योंकि सिंगल इंस्टीट्यूशन के द्वारा ही देश के अंदर करेंसीज प्रिंट की जाती हैं और सर्कुलेट की जाती हैं, इसलिए इसमें पूरी तरह से यूनिफॉर्मिटी मेंटेन रहती है।
सेकंड है बेटर सुपरविजन एंड कंट्रोल। क्योंकि एक ही के द्वारा पूरा प्रिंट किया जा रहा है, उसको सर्कुलेट किया जा रहा है, तो उसको सुपरवाइज करना और कंट्रोल करना काफ़ी आसान होता है। आरबीआई अपनी पॉलिसीज और इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू इसको आसानी से कंट्रोल कर सकती है और साथ साथ में सुपरवाइज भी कर सकती है। थर्ड है it is easy to control credit. इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने अच्छे से समझा था कि किस प्रकार कमर्शियल बैंक्स क्रेडिट क्रिएट करते हैं और मनी क्रिएशन करते हैं इकोनॉमी के अंदर, और उसको कंट्रोल करने के लिए आरबीआई के जो सबसे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है वो है लीगल रिजर्व रिक्वायरमेंट एलआरआर। तो एलआरआर का सही तरीके से यूज करके और अपनी अलग-अलग पॉलिसीज के थ्रू आरबीआई देश के अंदर क्रेडिट कंट्रोल या मनी क्रिएशन करता है। फोर्थ है इंश्योर्स पब्लिक फेथ, क्योंकि हमारे देश में जो भी करेंसी प्रिंट होती है उसका प्रॉपरली बैकअप लिया जाता है, उसके बाद ही करेंसीज को प्रिंट किया जाता है। और सिंगल इंस्टीट्यूशन है जो पूरे एंटायर बैंकिंग और मॉनेटरी स्ट्रक्चर को कंट्रोल करता है, इसलिए जनता का भरोसा मेंटेन रहता है आरबीआई के ऊपर। लास्ट है stabilization of internal and external value of currency. आपको पता है कि रुपी की वैल्यू घटती बढ़ती रहती है, क्योंकि आजकल रुपी की वैल्यू का जो डिटर्मिनेशन होता है वो मार्केट फोर्सेस के थ्रू होता है, यानी demand and supply of currencies के थ्रू होता है। इसीलिए जो भी उसकी इंटरनल और एक्सटर्नल वैल्यू है उसको स्टेबलाइज करने में भी आरबीआई बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वो अपनी पॉलिसीज के थ्रू ये प्रयास करता है कि जो भी चेंजेस आए वो एक लिमिटेड रेंज में आए, ताकि हमारे देश के लोगों को नुकसान ना झेलना पड़े। The next function is banker to the government. As a banker, it carries out all the banking business of the government and maintains current account for keeping cash balances of the government, accepts receipts and make payment for the government. It also gives loans and advances to the government. तो ये सभी गवर्नमेंट के लिए एक बैंकर और एक एडवाइजर के रूप में काम करता है। ये सभी गवर्नमेंट्स के सारे बैंकिंग बिजनेस को कंट्रोल करता है। सभी गवर्नमेंट, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, सभी के करंट अकाउंट और कैश बैलेंसेस को प्रॉपरली मेंटेन करता है, उनकी रिसिप्ट्स को रिसीव करता है और उनकी तरफ से जो भी पेमेंट्स होते हैं वो पेमेंट करता है। और जब भी उनको लोन की रिक्वायरमेंट होती है तो उनसे सिक्योरिटीज लेकर वो उनको लोन भी प्रोवाइड करता है। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो गवर्नमेंट के सारे इंपॉर्टेंट जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होते हैं वो आरबीआई के द्वारा किए जाते हैं for the government. The third is bankers bank and supervisor.
जैसा कि हमने आपको गवर्नमेंट के लिए बताया कि गवर्नमेंट के सारे इंपॉर्टेंट काम आरबीआई करता है, वैसे ही मैं आपको बता दूं कि जितने भी हमारे देश के अंदर बैंक्स हैं, चाहे वो प्राइवेट बैंक्स हों, पब्लिक बैंक हों या कमर्शियल बैंक्स हों या शेड्यूल्ड बैंक्स हों, सभी के सभी आरबीआई के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं और सुपरवाइज किए जाते हैं। तो सभी बैंकों के लिए आरबीआई काफ़ी सारे फंक्शंस परफॉर्म करता है। सबसे पहला कस्टोडियन ऑफ कैश रिजर्व्स। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आरबीआई के द्वारा सभी बैंकों को एलआरआर मेंटेन करना पड़ता है और उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है कैश रिजर्व रेशियो सीआरआर और दूसरा पार्ट होता है एसएलआर यानी स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। तो हर बैंकों को ये दो रेशियो मेंटेन करने पड़ते हैं और जो सीआरआर होता है वो सभी बैंकों को अपने डिपॉजिट का सर्टेन परसेंटेज कैश के फॉर्म में आरबीआई के पास जमा करवाना पड़ता है और ये सारे के सारे कैश रिजर्व्स की कस्टडी आरबीआई के पास होती है सभी बैंकों की। Next is lender of last resort. जब भी कमर्शियल बैंक्स को बाकी अदर सोर्सेज से फंड्स नहीं अवेलेबल हो पाते हैं और उनकी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाती है, तब वो जाकर CENTRAL BANK के पास अप्रोच करते हैं, अपनी सिक्योरिटीज जमा करके वो आरबीआई से लोन लेते हैं। तो जब भी किसी भी सोर्सेज से उनको फंड्स नहीं मिल पाता है तो as a lender of last resort, इसका मतलब होता है जब सारे सोर्सेज फेल हो जाते हैं तब आरबीआई कमर्शियल बैंक को लोन प्रोवाइड करता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है, इसको अच्छे से समझ लीजिए। कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि why RBI is called lender of last resort. And the third help is clearing house. जैसा कि CENTRAL BANK सभी गवर्नमेंट के करंट अकाउंट मेंटेन करते हैं, वैसे ही CENTRAL BANK सभी बैंकों के भी करंट अकाउंट मेंटेन करते हैं। तो क्योंकि आरबीआई यानी CENTRAL BANK सभी कमर्शियल बैंक्स के कैश रिजर्व्स मेंटेन करके रखता है, तो अगर किसी एक कमर्शियल बैंक को किसी दूसरे कमर्शियल बैंक को कोई पेमेंट करनी होती है तो आरबीआई को रिक्वेस्ट करके आसानी से क्लियरिंग हाउस के रूप में काम करवा सकते हैं और अकाउंट में डेबिट क्रेडिट करके पेमेंट को कर सकते हैं। तो ये क्लियरिंग हाउस के रूप में भी काम करता है सभी कमर्शियल बैंक्स के लिए। Now the fourth function is custodian of foreign exchange reserves. Another important function of central bank is the custodian of foreign exchange reserves. Central banks act as a country's stock of gold and foreign exchange reserve. It helps in stabilizing the external value of money and maintaining favorable balance of payment in the economy.
तो आपको पता होना चाहिए कि जितना भी हमारे देश में गोल्ड होता है या फॉरेन एक्सचेंज या फॉरेन करेंसी जिसको हम लोग बोलते हैं, उसका जो रिजर्व होता है वो आरबीआई के पास ही होता है और उन सभी रिजर्व्स की कस्टडी आरबीआई अपने पास रखती है और उसकी एक्सटर्नल वैल्यू को स्टेबलाइज करने में और फेवरेबल बैलेंस ऑफ पेमेंट रखने में भी हेल्प करता है। फेवरेबल बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब होता है कि एक्सपोर्ट ज़्यादा रखना और इंपोर्ट कम रखना। और लास्ट फंक्शन है controller of money supply and credit. इसमें आरबीआई अपने वेरियस क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स का यूज करके वो देश के अंदर जो भी CREDIT CREATION या MONEY CREATION होता है उसको कंट्रोल करता है। पर इस टॉपिक को हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, तो प्लीज़ हमारा नेक्स्ट वीडियो देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिसमें हम लोग controller of money supply and credit को अलग से पूरी तरह से डिटेल में समझेंगे। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो निश्चित ही इसको लाइक शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। हमारा चैनल missioncommerce जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ-साथ में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको फ्यूचर में भी मिलती रहे। तब तक के लिए थैंक यू।